कोरोना वैश्विक महामारी के खिलाफ भारत की लड़ाई बहुत मजबूति के साथ आगे बढ़ रही है आप सभी देशवाश्यों की तपस्या आपके त्याग की वज़े से भारत अब तक करोना से होने वाले नुक्सान को काफी हद तक टालने में सफल रहा है आप लोगों ने कस्ट सहकर भी अपने देश को बचाया है हमारे इस भारत वर्ष को बचाया है मैं जानता हूँ आपको कितनी दिक्कत आई है किसी को खाने की परिशानी किसी को आने जाने की परिशानी कोई घर परिवार से दूर है लेकिन आप देश की खाति एक अनुशासित सिपाय की तरह अपने कर्तव्य निभा रहे हैं कि मैं आप सबको आदर पुर्वक नमन करता हूं हमारे सम्विधान में जिस वी दपीपल अफ इंडिया वी दपीपल अफ इंडिया की शक्ति की बात कही गई हैं कि यही तो है वो कि बाबा साब डॉक्टर भीम राव अंबेर्टर जी की जन्म जैंति पर हम भारत के लोगों की तरप से अपनी सामुहिक शक्ति का यह प्रदर्शन यह संकल्प बाबा साहब को सच्ची स्थ्धाजली है बाबा साब का जीवन हमें हर चुनोती को अपनी संकल्प शक्ति और परिश्थ्रम के बल्बूते पर पार करने की निरंतर प्रेणना देता है मैं सभी देश वाशियों की तरप से बाबा साब को नमन करता हूं सात्यों यह देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग त्योहारों का भी समय है और वैसे भी भारत तो उत्समों से भरा रहता है उत्समों से हरा रहता है उत्समों के बीच खिल खिलाता रहता है बैसाखी पोहेला बैसाख पुथांडू वहाग भी हूँ बीशु के साथ अनेक राज्यों में नए वर्ष की शुरुवात हुई है लोकडाउन के इन बंधनों के बीच मैं देश के लोग जिस तरह नियमों का पालन कर रहे हैं जितने संयम से अपने घरों में रहकर त्योहार बड़ी साथगी पुण तरीके से मना रहे हैं यह सारी बाते बहुती प्रेरक हैं बहुती प्रसंसलिया हैं मैं नए वर्षपर आपके आपके परिवार जन के उत्तम स्वात की मंगल कामना करता हूं साथियों आज पूरे विश्व में कोरोना वैस्विक महमारी की जो स्थिती है हम सब उसे भलीभाति परिचीत हैं अन्य देशों के मुकाबले भारत ने कैसे अपने यहां संक्रमन को रोकने के प्रयास किये आप इसके सहबागी भी रहे हैं और साक्षी भी जब हमारे हाँ कोरोन का एग भी केस नहीं था उससे पहले ही भारत ने कोरोना प्रभावित देशों से आने वाली यात्रियों की एरपोर्ट पर स्क्रेनिंग शुरू कर दी थी कोरोना के मरीज सो तक पहुँचे उससे पहले ही भारत ने विदेश से आये हर यात्रि के लिए चौदा दिन का आइसोलेशन अनिवार्य कर दिया था अनेक जगहों पर मौल हो थीयटर हो क्लब हो जीम हो बंद करिये जा चुके थे साथियों जब हमारे हां कोरोना के सिरफ पान सो पचास केस थे तभी भारत ने 21 दिन के संपुन लॉकडाउन का एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया था भारत ने समस्या बढ़ने का इंतजार नहीं किया बलकि जैसे ही समस्या दिखी उसे तेजी से फैसले लेकर उसी समय रोकने का भर्सक प्रयास किया साथियों वैसे एक ऐसा संकट है जिसमें किसी भी देश के साथ तुलना करना उचित नहीं है लेकिन फिर भी कुछ सच्चाईयों को हम नकार नहीं सकते हैं यह भी एक सच्चाई है कि अगर कि दुनिया के बड़े-बड़े सामर्थवान देशों में कोरोना से जुड़े आंकड़े देखें तो उनकी तुलना में आज भारत बहुत संबली हुई स्थिति में है महिना डेड़ महिना पहले कई देश कोरोना संकरमन के मामले में एक प्रकार से भारत के बराबर खड़े थे आज उन देशों में भारत की तुलना में कोरोना के केसिस 25 से 30 गुना ज्यादा बढ़ गए हैं उन देशों में हजारों लोगों की दुखद मृत्य हो चुकी है भारत ने होलिस्टिक एप्रोच न अपनाई होती इंटीग्रेटेड एप्रोच न अपनाई होती समय पर तेज फैसले न लिये होते तो आज भारत के स्थिती क्या होती इसकी कल्पना करते ही रूमें खड़े हो जाते हैं लेकिन बीते दिनों के अनुभवों से यह साफ है कि हमने जो रास्ता चुना है आज की स्थिती में वही हमारे लिए सही है सोशल डिस्टंसिंग और लॉकडाउन का बहुत बड़ा लाब देश को मिला है अगर सिर्फ आर्थिक द्रस्टी से देखें तो यह महंगा जरूर लगता है बहुत बड़ी किमत चुकानी पड़ी है लेकिन भारत वासियों की जिन्दगी के आगे इसकी कोई तुलना नहीं हो सकती सीमीद संसाधनों के बीच भारत जिस मार्ग पर चला है उस मार्ग के चर्चा आज दुनिया भर में होना बहुत स्वाभाविक है देश की राज सरकारों ने भी स्थानिय स्वराज संस्ताओं की इकाईयों ने भी इसमें बहुत जिम्मेदारी के साथ काम किया है 2400 घंटे हर किसे ने अपना जीमा संभालने के लिए प्रयास गिया है और हालत को संभाला भी है लेकिन साथियों इन सब प्रयासों के बीच कोरोना जिस तरफ फैल रहा है उसने विश्व भरमें हेल्थ एक्सपर्स को और सरकारों को और जादा सतर्क कर दिया है भारत में भी कोरोना के खिलाप लड़ाई अब आगे कैसे बढ़ें हम विजय कैसे हो हमारे हां नुकसान कम से कम कैसे हो लोगों की दिक्कते कम कैसे करें इन बातों को लेकर राज्यों के साथ निरंतर चर्चाएं की है और इन सभी चर्चाओं मेंसे एक बात उभर करके आती है हर किसे का यही सुझावाता है नागरीकों की तरफ से भी यही सुझावाता है कि लॉक्डाउन को बढ़ाया जाए कई राज्यतों पहले से ही लॉक्डाउन को बढ़ाने का फैसला कर चुके हैं साथियों सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए यह तै किया गया है कि भारत में लॉक्डाउन को अब तीन मैं तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मैं तक हम सभी को हर देश्वासी को लॉक्डाउन में ही रहना होगा इस दोरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देश्वासियों से यह प्रार्थना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी कीमत पर नएक शेत्रों में फैलने नहीं देना है स्थानिय स्तर पर अब एक भी मरीज बढ़ता है तो यह हमारे लिए चिंता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखत मृत्य होती है तो हमारी चिंता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होर्ट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी जादा बहुत जादा सतकता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के हॉर्ट स्पोर्ट में बदलने कि आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होगे नए होट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता हमें कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और ज्यादा बढ़ाई जाएगी 20 एपरिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा वहां लॉकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिक्षा में सफल होंगे जो अपने हाँ होट स्पोर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहाँ पर बीस अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुटचाट दी जा सकती है लेकिन याद रखे ये अनुमती सवशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे लॉकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और करोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंत वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है मेरे देश्वासियों कल इस बारे में सरकार की तरफ से एक विस्तुरुत गाइडलाइन जारी की जाएगी साथ्यों बीस अप्रिल से चीनित छेत्रों में इस सिमीत छूट का प्रावधान हमारे गरीब भाई बहनों की आजिविका को धान बर रखते हुए किया गया है जो रोज कमाते हैं रोज की कमाई से अपनी जरूरते पूरी करते हैं वही मेरा एक ब्रहत परिवार है मेरी सरवच्च प्राथिकताओं में एक इनके जीवन में आई मुश्किल को कम करना है प्रदान मंत्री गरीब पल्यान योजना के माध्यम से सरकार ने उनकी मदद करने का हर संभव प्रयास किया है अम नई गैडलाइन्स बनाते समय भी उनके हीतों का पूरा ध्यान रखा गया है इस समय रभी फसल की कटाई का काम भी जारी है केंद्र सरकार और राज सरकारे मिलकर प्रयास कर रही है कि किसानों को कम से कम दिक्कत हो साथियों देश में दवा से लेकर के राशन तक परियाप्त भंडार है कि सप्लाई चेन की बाधाएं लगातार दूर की जा रही है कि हेल्थ इंफ्रस्टेक्टर के मोर्चे पर भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं जहां कि यह कहता है कि कोरोना के दस हजार मरीज होने पर पंद्रा सो सोला सो बेट्स की जरूरत होती है भारत में आज हम एक लाख से अधिक बेट्स की ववस्ता कर चुके हैं इतना ही नहीं छेसो से भी अधिक ऐसे अस्पताल हैं जो सिर्फ कोवीड के इलाज के लिए काम कर रहे हैं इन सुविधाओं को और तेजी से बढ़ाया जा रहा है साथियों आज भारत के पास भले सीमित संसादन हो लेकिन मेरा भारत के युवा वैज्यानिकों से विशेश आग्र है कि विश्व कल्याण के लिए मानव कल्याण के लिए मेरे नवजवान साथियों आप आगे आए कोरोना की वैक्सिन बनाने का मेरे देश के नवजवान मेरे देश के वैज्यानिक बेड़ा उठाएं साथियों हम धैर्य बनाकर रखेंगे नियमों का पालन करेंगे तो कोरोना जैसी महामारी को भी परास्त करके ही रहेंगे इसी विश्वास के साथ मेरी बात समाप्त करने से पहले मैं आपका साथ बांग रहा हूं साथ बातों में आपका साथ पहली बात अपने घर के बुजुर्गों का विशेश ध्यान रखें विशेश कर ऐसे व्यक्ति जीने पूरानी बिमारी हो उनकी हमें एक्स्ट्रा केर करनी हैं उन्हें कोरणा से बहुत बचा कर रखना है दूसरी बात लॉकडाउन और सोशल डिस्टंसिंग की लक्षम डेखा का पूरी तरह पालन करें घर में बने फेस कवर या मास्क का और वह भी घर में बने हुए उनका अनिवारिय रुप से उपयोग करें तीसरी बात अपनी इम्मिनिटी बनाने के लिए आयुष मंत्राले द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं उसका घरम पालन करें गर्म पानी हैं काड़ा है इनका निरंतर सेवन करें चौथी बात कोरोना संक्रमन का फैलाव रोकने में मदद करने के लिए आरग्य सेतू मोबाइल एप जरूर डाउनलोड करें दूसरों को भी इस एप को डाउनलोड करने के लिए प्रेरित करें पांचवी बात जितना हो सके उतने गरीब परिवार की देखरे करें उनके भोजन की आवश्रक्ता पूरी करें चठी बात आप अपने व्यवसाय अपने उद्योग में अपने साथ काम करें लोगों के प्रती संबेदना रखें किसी को नोकरी से न निकालें सात्वी बात देश के कोरोना युद्धाओं हमारे डॉक्टर नर्सेस सभाई कर्मी पुलीस कर्मी ऐसे सभी लोगों का हम सम्मान करें आदर पुर्वक उनका गवरव करें साथियों इन साथ बातों में आपका साथ यह सब्तपदी विजय प्राप्त करने का मार्ग है विजय होने का हमारे लिए निष्ठा पुर्वक करने वाला यह काम है पूरी निष्ठा के साथ तीन मई तक लोगडाउन के नियमों का पालन करें जहां है बहां रहें सुरक्षित रहें वयम राष्ट्रे जागरयाम हम सभी राष्ट्र को जीवनत और जागरुत बनाए रखेंगे इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ आपको आपके परिवार को उत्तम स्वास की मंगल कामनाए करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद है बहां रहे सुरक्षित रहे बयम